हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल pharma guru में। दोस्तों, अगर आपके मुंह में छाले हो रखे हैं तो ये वीडियो एंड तक पूरा ज़रूर देखें, इसमें आपको सॉल्यूशन मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kenacort 0.1% oral paste के बारे में, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट है। अबॉट कंपनी का ये प्रोडक्ट आता है और इसकी कॉस्टिंग आपको पड़ जाती है 82 या 83 समथिंग की। और अगर इसके कंपोजिशन की मैं बात करूं तो दोस्तों ये होता है ट्राईएम्सिनोलोन 0.1% वेट बाय वेट, जो कि एक स्टेरॉइडल मोइटी होती है। और इसके हम यूजेस के बारे में अगर बात करते हैं दोस्तों, मोस्टली तो ये यूज़ किया जाता है, ये Mouth ulcers के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन और भी ये चीज़ों में यूज़ किया जाता है, जैसे रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो सकता है या फिर ओस्टियो अर्थराइटिस में भी यूज़ किया जाता है। बेसिकली आपको करना क्या होता है, इसको जैसे आपके जहां अल्सर्स हो रहे हैं उसको आपको उसके सरफेस पर अप्लाई करना होता है। के बाद में ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देता है। 2 से 3 बार में ही आपके छाले बिल्कुल सही कर देगा। अब बात कर लेते हैं क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। जी, जैसे कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन वो जनरली नहीं विजिबल होते हैं, बट समटाइम किसी पेशेंट में वो दिख भी सकते हैं। जैसे कि साइट ऑफ एक्शन पर इरिटेशन हो सकती है, इंक्रीज रिस्क ऑफ इन्फेक्शन हो सकता है बिकॉज ये स्टेरॉइड होता है, हेडेक हो सकती है, इरिटेशन हो सकती है जहां पर आप इंजेक्ट, या फिर रेडनेस हो सकती है स्किन पर, या फिर ओरल कैविटी में पेन या फिर स्वेलिंग भी हो सकती है। आप इतनी टेंशन ना लें, ऐसा विजिबल नहीं होता है, बट अगर ऐसा कुछ होता है तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। चलिए बात कर लेते हैं काम किस तरह से करता है। दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि ये Kenacort या फिर ट्राईएम्सिनोलोन स्टेरॉइड होता है, तो बेसिकली ये क्या करता है, ब्लॉक करता है प्रोडक्शन को सर्टेन केमिकल मैसेंजर, जिनकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लामेशन, सूजन होती है, रेडनेस या फिर पेन होता है माउथ में या फिर स्किन पर भी। तो ये प्रॉपरली अगर हम बात करें कि भाई ये अल्सर्स में किस तरह से काम करता है, बेसिकली ये क्या करता है, जो वेट सरफेस होता है ना माउथ का, ये उस पर एक प्रोटेक्टिव फिल्म या फिर लेयर क्रिएट कर देता है, जिसकी वजह से ये उसको बहुत जल्दी से हील कर पाता है। तो दोस्तों ये था कंप्लीट रिव्यू आपका Kenacort 0.1 oral paste के बारे में। अगर ऐसी और वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, या अगर आपकी कोई क्वेरी या कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट में या फिर अदर प्लेटफॉर्म पे पूछ सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में।